अपनी समय की सबसे बुद्ध्यमान व्यक्ति काहे जाने वाली आचारी चानिक ने अपने कितब चानिकी निती में कई ऐसे बाते लिखे है जो आज की समय में भी बिल्कुल सटिक माने जते चानिकी निती पुस्तक में महिलाओं और पूरुशंग के बारे में कई ऐसे बाते लिखी है जो आज भी उतनी ही सच है जितने की आज से हाजारों साल पहले थी चानिकी का कहना था कि अगर आप किसी से प्यार करते हो एक गलत बात नहीं है लेकिन आप किसी से अंदब्रेम करते हो तो आप मूर्ख हो चानिके का माना था कि किसी भी स्त्री के बारे में सब जाने बिना उसे विवाह नहीं करना चाहिए अगर आप किसी की कूपसूरत पर मोहित होकर उसे शादी कर रहे हो तो आपको मौत के समान कशीनी के लिए भी तयार रहना चाहिए चानिक्य का कहना था कि जरूरी नहीं है कि हर कूपसुरत लड़की चलाक और दोके बास हो पर ज्यादातर कूपसुरत दिखने वाले लड़किया दिल से इतनी कूपसुरत नहीं होती चानिकी ने बताया है कि शू और विश्णू भी कभी कोई पत्नी को नहीं समझ पाई तो कैसे कोई आम इंसन, कैसे किसी महिला को समझ सकता है चानिकी ने कहा कि अगर आप किसी महिला की समझाने की कोशिश करता हो तो आप खुद को भूलना शुरू कर देते हो महिला एक ऐसा समुद्र है जिसका गहरायों को पहचाना सम्भव है महिला अगर खूबसुरत हो, समजदार हो, संसकारी हो और प्रेम करने वाली हो आप धर्ती पर ही स्वर्ग का अनवो कर सकती है पर अगर महिला खूबसुरती के अलावा कोई गुण ना रखती हो, तो आपका घर परिवार यहां तक की आपको भी बरबाद कर सकती है चानिकी ने बताया है कि जब लड़किया एक लड़के से बात कर रही होते हैं, तो ओ दूसरे से प्रेम कर रही होते हैं और तीसरे की बारे में सोच रही होते हैं, आईसी लड़किया की मान सिकता पूरी उमर आईसा ही रहती हैं, और वो शादी के बाद भी अपनी पती को दोका देते हैं चानिकी ने बताया है कि प्रेम एक कूपसूरत चीज है, पर ये तब भी कूपसूरत है जब अच्ची और सच्ची विक्ति के साथ किया जाएं, चाहे वो लड़का हो या लड़की चानिके का क्याना है कि महिलाओं का धन और स्वर्न का बहुत शौक होता है, जिसके लिए वो आनेक लड़कों को फासाना पसंद करती है हाला कि आज की समय का महिलाएं अपने सारी जरूरतां को पूरा करने के लिए खुद मेहनत करती है पर आज की समय में भी खईया इसा महिलाएं होती है जो पैसे के लिए ही किसी से प्यार करती है चानिकी नीदे के अनुसर जीवान साते चुनने से पहले बहुत सोचना चाहिए क्योंकि शादी जन्वों का रिष्टा होता है और गलत विक्ती से शादी करना आपके लिए बेहत दुकी साबित हो सकता है चानिकी ने ये भी कहा कि महिलाएं अपनी भावनाओं को चुपाने में सक्षम होती है पर असल में महिलाओं ने पुरुष से दो गुणा ज्यादा भूख, चार गुणा ज्यादा समशीलता और आठ गुणा ज्यादा कामोक तेशना होती है इसलिए महिलाओं को कभी समझने की कोशिश ना करे नरना आपको इसके लिए पच्चतर ना पढ़ सकता है दोस्तो ये वीडियो आपको अच्चा लगे तो लाइक करो, वाटस अप और फेस्बुक में अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर करना एक अच्ची वीडियो के साथ फिर मिलेंगे